Good evening. Bihar में सीएचओ के पद पर भर्ती के इच्छुक सभी कैंडिडेट का सक्सेस ग्रुप में बहुत बहुत स्वागत है। लेटेस्ट अपडेट ये है कि बिहार में सीएचओ की भर्ती का नोटिफिकेशन जारी हो चुका है। आज के इस वीडियो में हम आपको बताने जा रहे हैं कि इसके लिए AGE LIMIT क्या होगी, शैक्षिक योग्यता क्या होगी, सैलरी कितनी होगी, AGE LIMIT क्या होगी और SELECTION PROCESS क्या होगा। इन सभी बातों को विस्तार से आपको समझाएंगे। तो ये जानकारी अगर आपको अच्छी लगे तो अपने साथियों को भी शेयर कर दीजिएगा ताकि उन्हें भी जानकारी हो जाए और वो भी इसका लाभ लें, सिलेक्शन लें। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो ये स्टेट हेल्थ सोसाइटी बिहार का नोटिफिकेशन आपके सामने है। सबसे पहले बात करते हैं ELIGIBILITY की। तो ELIGIBILITY है working regular staff nurse GNM BSc nursing under government of Bihar. या तो स्टाफ नर्स के रूप में आप काम कर रहे हों या BSc nursing government of Bihar से आपने किया हो, या फिर कॉन्ट्रैक्ट पर स्टाफ नर्स या जीएनएम का कार्य कर रहे हों, या फिर आप फ्रेश जीएनएम आपने किया हो या बीएससी नर्सिंग किया हो या general nurse and midwifery from a recognised institute और बीएससी नर्सिंग, तो ये कैंडिडेट्स जो हैं वो अप्लाई कर सकते हैं। लेकिन आपके पास परमानेंट रजिस्ट्रेशन होना चाहिए बिहार नर्सिंग रजिस्ट्रेशन काउंसिल का। इसमें माध्यम है, मीडियम ऑफ इंस्ट्रक्शन है हिंदी या इंग्लिश, आप जो भी जैसा असेसमेंट होगा। कोर्स की अवधि है छः महीने है और ये एकेडमिक सेशन जो है जनवरी 2021 से 2021 तक के लिए है। तो ये छः महीने का आपका सर्टिफिकेट कोर्स है और इसमें आप जो है अप्लाई कीजिए। इसके बाद आपको सीएचओ के पद पर सिलेक्शन मिलेगा। इसमें आपको जो है सर्टिफिकेट कैसे मिलेगा, क्राइटेरिया पासिंग दिया है, candidate should have obtained at least 50% marks separately in internal evaluation and final exam in each of the theory and practical. Theory और प्रैक्टिकल दोनों ही पार्ट्स में आपको कम से कम 50% अंक लाने होंगे, तब आपको पास का सर्टिफिकेट दिया जाएगा। इसके बाद 18 दिन के लिए आपको इंटर्नशिप करनी होगी डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल में और प्रैक्टिकल ट्रेनिंग जो है पीएचसी में कराई जाएगी और आंगनवाड़ी केंद्रों पर कराई जाएगी। इसके बाद आपको इग्नू से जो है सर्टिफिकेट दिया जाएगा। और इसके बाद आप जॉब अपॉर्चुनिटीज़ क्या है आप समझ लीजिए कि आप जब इस कोर्स को पूरा कर लेंगे तो आपको हेल्थ और वेलनेस सेंटर पर सीएचओ के तौर पर पोस्ट किया जाएगा।
अब इसमें आपको ये भी बता दूं कि ट्रेनिंग के दौरान आपको स्टाइपेंड क्या मिलेगा। अब अभी वैकेंसी देखिए, आठ सौ उनसठ वैकेंसीज हैं। इसका पूरा ब्रेकअप दिया हुआ है। अनरिजर्व पचास, अनरिजर्व फीमेल सत्ताईस, एम बी सी एक सौ इक्यानवे, एम बी सी फीमेल सत्तर, बी सी तैंतीस, बी सी फीमेल अट्ठारह, एस सी दो सौ तेईस, एस सी फीमेल अड़तालीस, एस टी चार, एस टी फीमेल दो, डब्ल्यू बी सी उनचास, E W S ninety four, E W S female fifty. Age limit दिया है अनरिजर्व और ई डब्ल्यू एस के लिए बयालीस साल, बी सी एम बी सी के लिए मेल फीमेल दोनों के लिए पैंतालीस साल, अनरिजर्व फीमेल और ई डब्ल्यू एस फीमेल के लिए पैंतालीस साल, एस सी एस टी मेल और फीमेल दोनों के लिए सैंतालीस साल और मिनिमम जो है वो इक्कीस साल होना चाहिए। क्वालिफिकेशन क्या है? Working under staff nurse, G N M, B S C nursing under government of Bihar, या तो ये तो मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ। अब बात कर लेते हैं स्टाइपेंड की। ट्रेनिंग के दौरान आपको दस हज़ार रुपये पर मंथ दिए जाएंगे। उसके बाद जब आप as a C H O posting हो जाएगी तो पच्चीस हज़ार रुपये और इंसेंटिव के तौर पर पंद्रह हज़ार रुपये पर मंथ दिया जाएगा जब आपकी पोस्टिंग हो जाएगी हेल्थ वेलनेस सेंटर्स पर। अब आप इसकी डेट समझ लीजिए। ऑनलाइन एप्लीकेशन पंद्रह जनवरी से शुरू हो जाएगी, फ़ीस भी पंद्रह जनवरी से शुरू हो जाएगी और अंतिम तिथि है चार फरवरी दो हज़ार इक्कीस। एप्लीकेशन फ़ीस इसके लिए पाँच सौ रुपये है। अनरिजर्व बीसी, एमबीसी, ईडब्ल्यूएस के लिए, एससी एसटी के लिए और फीमेल और डिवाइन बॉडी के लिए ढाई सौ रुपये है और ये ऑनलाइन आपको पेमेंट करना होगा। सिलेक्शन कैसे होगा? Final selection will be based on the marks obtained in CBT and availability of vacancies as per reservation roster. Final selection आपका होगा, आपका कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगा और उसके बाद मैक्सिमम मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स जो हैं थर्टी परसेंट होंगे सीबीटी में। तो ये थी इसके बारे में कंप्लीट जानकारी जो है। ऑनरेरियम मैंने आपको पहले ही बता दिया, तो आप इसको फिलअप कीजिए और कट ऑफ डेट आप समझ लीजिए एक जनवरी 2021 जो है वो एज के लिए कट ऑफ डेट मानी जाएगी। जो इसमें क्वेश्चंस होंगे वो मल्टीपल चॉइस टाइप के क्वेश्चंस होंगे। तो ये जानकारी थी इसके संबंध में। इस जानकारी को अपने साथियों को भी ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिएगा। Okay, thank you.